प्लानिंग कमिशन एक जैसा ही प्लान सभी राज्यों को दे रहेता था लेकिन नीती आयोग एक फिंटांक के रूप में वर्थ कर रहा है वो एवरी इस्टेट के प्रॉब्लम्स को रील करता है और उस इस्टेट को उसके प्रॉब्लम्स के एकॉर्डिंग प्रोग्राम दे क्लियर दूसरी चीज़े यह है कि नीती आयोग सिर्फ और सिर्फ इंडिया में प्लान करानी की लिए नहीं है बल्कि यह डव्लप्मेंट के लिए जिए इंडिया से बाहर में हमारे इंडिया को किस किस चीज़ से प्रॉफिट होगा इस पर भी वर्थ कर रहा है समझके हैं तो नीती आयों एक मर्पी परपास या नीती आयों वे ठिक टैंक है clear है समझके इसको बेरी बेरी इपॉर्टेंट में डालना एक फोकस कॉपरेटिव फैडरलेज्म एक इस्टान शोड़ कर नीचे है कॉपरेटिव फैडरलेज्म मिला कॉपरेटिव फैडरलेज्म को देखको वर्ड कैसे क्योंकि यह वर्ड नहीं आया फिंग टैंट आपका आचुका है clear statutory आचुका है यह दोनों वर्ड को statement में ले चुका है clear cooperative फैडरलेज्म का सीधा सीधी मतलब होता है कि हमारे पास पार्लेमेंट है पार्लेमेंट किनके किनके मिलने से बना PRAZ복 वर्डुर्ट आग fluent को इसी पार्लेमेंट को आणट सेटर्ल भी कहते है इसी पार्लेमेंट को आणट आख यूनियन भी बोलेंगे all in all power कहां पर सीज है पार्लेमेंट में लेकिन क्या PM हर एजिटेट में जाकर पूरा शाशन करों नहीं है मुझे मिलकर शाशन करना वड़ेगा क्लियर है समझ गए आप चली आप देखिए कि एक पीम पूरे राजियों में साशन नहीं कर सकता है हम क्या करते हैं राजियों को इस्टेट को भी पावर देते हैं आप अपने कोडिंग अपना साशन एड्मिनिस्टेशन चलाओ लेकिन अगर कोई एमर्चंसी वगर अलग दे सेंगल इस्टेट के साथ मिलकर वर्थ करें इस बात को नीती आए होगे